Friends, welcome back to mybeautytips channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं, अगर आपके चेहरे पे पुराने से पुराने पिंपल्स के दाग धब्बे हैं, एक्ने के दाग धब्बे हैं या फिर झुर्रियां झाइयां हो गई हैं, बढ़ती उम्र के निशान आपके चेहरे पे बहुत सारे नजर आने लगे हैं, तो आप बिल्कुल भी नहीं घबराएं। आप बिल्कुल फ्री में अपने घर बैठे ही अपने चेहरे को एकदम से गोरा जवां और स्किन को एकदम टाइट बना सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है लेमन जूस यानी कि नींबू का रस। तो एक चम्मच के करीब हम इसमें नींबू का रस लेंगे और इसमें आप ऑरेंज का जूस भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ नींबू का रस लिया है। उसके बाद में हम इसमें लेंगे वन पिंच हल्दी। हल्दी हमारी स्किन को निखारने का काम करती है, तो एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है। इसके बाद में हम इसमें लेंगे कच्चा दूध एक चम्मच के करीब और इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हमारा जो ब्यूटी टिप्स है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। आपको इसको लगाना कैसे है, कितनी देर तक अपने फेस पे इसको अप्लाई करना है, सब कुछ हम आपको इसमें बताएंगे। इसको लगाने के लिए हमें लेनी है कॉटन, थोड़ी सी कॉटन लेंगे और उसमें इसको में इस जो हमने तैयार किया है ये इसमें डिप करेंगे और इसको अपने पूरे फेस पर कॉटन की हेल्प से ही आपको लगाना है। इस तरीके से आप लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको बीस से पच्चीस मिनट के लिए अपने चेहरे पे लगा के छोड़ देना है। सबसे सिंपल तरीका मैं आपको बताती हूँ। आप सुबह सुबह बनाइए और इसको लगाइए, अपने घर के सारे काम निपटाइए, बाद में इसको अपने चेहरे से हटा दीजिए, यानी कि चेहरे को धोकर साफ कर लीजिए। ऐसा हफ्ते में दो से तीन बार करने से ही आपकी स्किन बहुत जल्द गोरी चमकदार होगी। चेहरे की झुर्रियां, झाइयां, बढ़ती उम्र के निशान सब खत्म हो जाएंगे, बिल्कुल फ्री में।